हेलो गाइस, आज हम देखेंगे कि अगर हमें कोई भी माल हमारे पास शॉर्टेज में है या ख़त्म होने वाला है तो उस प्रोडक्ट का, पर्टिकुलर प्रोडक्ट का हम ऑर्डर कैसे देते हैं। मान लीजिए कि ऑर्डर कोई भी हो, कोई भी एक प्रोडक्ट हो सकता है, वो मान लीजिए कि हरी कील हो सकता है या चाइना फ्लेक्स हो सकता है जो यहाँ पे लिखा हुआ है। बाकी और भी बहुत सारे तरीके के प्रोडक्ट्स हो सकते हैं, जिन हार्डवेयर प्रोडक्ट्स हो सकते हैं जिनमें हम डील करते हैं। तो वो कोई भी प्रोडक्ट हो सकता है जिनका हमें ऑर्डर प्लेस करना हो, क्योंकि हमारे पास माल की शॉर्टेज है, तो हम जिस पार्टी से हम माल लेते हैं हम उसको ऑर्डर प्लेस करने के लिए उसको ऑर्डर बताएंगे। तो उसके कुछ प्रोसेस होते हैं कि कैसे उस ऑर्डर को हम कंपनी को बोलते हैं ऑर्डर लगवाने के लिए। तो सारा काम पीए का होता है। अब पीए के पीए क्या किस किस चीज़ को फॉलो करता है जिससे वो ऑर्डर प्लेस होता है, तो आज वो प्रोसेसेस को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इंडेंट शीट पर ऑर्डर की क्वांटिटी लिखते हैं, ऑर्डर कित, कितना मंगवाना है, फिर ऑर्डर का पीओ जनरेट होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि इंडेंट शीट किसे कहते हैं। इंडेंट शीट कुछ भी हो सकती है, लाइक कि जिस जिस शीट पे मान लीजिए कि हमारे यहाँ पे प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन है, क्वांटिटी है, टोटल क्वांटिटी है, यूक्यूसी है, ये जहाँ जहाँ लिखा होगा, ज़रूरी नहीं है कि एक पेपर पे हो, ये व्हाट्सएप पे भी हो सकता है। जहाँ जहाँ क्वांटिटी लिखी हो, क्वांटिटी लिखी हो, हमें क्या क्या ऑर्डर जो हमारे पास शॉर्टेज है वो माल हमें मंगवाना है, वो कहीं भी हो सकता है, व्हाट्सएप पे या पेपर पे कहीं भी हो सकता है। तो उस शीट को हम इंडेंट शीट बोलते हैं। तो सबसे पहला काम हमारे लिए क्या हुआ, सबसे पहले हम इंडेंट शीट पर ऑर्डर की क्वांटिटी लिखते हैं, ऑर्डर कितना मंगवाना है, फिर ऑर्डर का पीओ जनरेट होता है। पीओ मतलब pending order. So second process ये होगा कि पीओ जनरेट करने के बाद पार्टी को पीओ व्हाट्सएप किया जाता है कि हमें सर हमें ये ये माल आपसे मंगवाना है, तो आप हमारे लिए ये ऑर्डर तैयार कर दीजिए। अब ऑर्डर हमने दे दिया है। थर्ड प्रोसेस इसका क्या रहेगा, हम पार्टी को ये चीज़ व्हाट्सएप करेंगे, इंडेंट शीट जो है हम व्हाट्सएप करेंगे पार्टी को कि आप हमें एक डेट बता दीजिए कि हमारा ये ये ऑर्डर हमें मंगवाना है, किस डेट को मिल जाएगा। उसके बाद पार्टी हमें एक डेट प्रोवाइड करेगी कि इस डेट को आपके पास ये माल पहुंच जाएगा, तो उस डेट को डेट को हम अपनी फॉलोअप वर्क वाली शीट में फिल कर देंगे। फॉलोअप वर्क वाली शीट में फिल करने के बाद पार्टी जो भी हमें डेट बताएगी, अगर उस डेट तक हमारा माल आ गया है तो बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर नहीं आया है तो हम उस पर कॉल करेंगे, पार्टी को कॉल करके पूछेंगे कि अभी तक आपका ऑर्डर हमारे पास नहीं पहुंचा है तो वो कब तक पहुंचेगा। उसके बाद अगर माल जब हमारे पास आ गया है और अगर जितना हमने इंडेंट शीट जो हमने पार्टी को भेजी थी अगर उतना ही माल आया है तो तो सारी चीज़ रिसीव कर लेंगे, लेकिन अगर पार्शियल में माल आया है, मान लीजिए कि हमने जितना माल उसको भेजा था उतना माल नहीं आया, उसका थोड़ा सा माल उसने भेजा है, तो हम पार्शियल माल को रिसीव करेंगे और शीट में डाल देंगे कि इन्होंने पार्शियल माल हमें भेजा है।
अब रिसीव MATERIAL को रिसीव करने के बाद जो भी हमारे हमारा माल आया है उसको हम एक ऐप शीट में पीओ के डैशबोर्ड पे जो होती है उसमें हम, अ, फिल करते हैं। मतलब एक इनवॉइस नंबर हमें पार्टी प्रोवाइड करेगी, वो इनवॉइस नंबर को हम उस शीट में डाल देंगे। उस शीट में डालने के बाद राजू और मोनू जो कि आर एन डी के पार्ट हैं, राजू और मोनू जो हैं हमारे यहाँ आर एन डी का वर्क करते हैं, तो जो भी हमारा माल निकलवाने के बाद, पीओ जनरेट होने के बाद, सारी चीज़ें होने के बाद हम ये चीज़ आगे की प्रोसेस किसके पास चली जाएगी, राजू और मोनू के पास। आगे की चीज़ें वो हैंडल करेंगे, जो भी उनका रिसीव एंड डिस्पैच का काम होगा आर एन डी उसका, उसको राजू और मोनू आगे हैंडल करेंगे। सो ये सब काम होता है जो भी हमें कभी माल मंगवाना हो किसी भी कस्टमर, किसी भी पार्टी से, सो वो हमारी सब सारी चीज़ इस, इस प्रोसेस से गुजरती हैं। Thank you.